Python सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को सब्सक्राइब करें। PythonProgramming में आज का हमारा टॉपिक है डिक्शनरी। सबसे पहले हम देखेंगे what is dictionary. Full explanation मतलब डिक्शनरी बनाने का सिंटैक्स, डिक्शनरी बना के काम कैसे करते हैं Python में, इन सभी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे प्रोग्राम के ज़रिए। लेकिन सबसे पहले जान लेते हैं डिक्शनरी क्या होता है। Dictionary is a data structure in which we represent a group of object as a key value pair. Dictionary data structure होता है Python में। इसमें हम क्या कर सकते हैं, की वैल्यू के फॉर्म में बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स को बना के रख सकते हैं, डिक्शनरी के अंदर स्टोर कर सकते हैं। सिंटैक्स में आप देखो, यहाँ पे आपको डिक्शनरी ऑब्जेक्ट का नेम लेना है एक, यानी वेरिएबल का नेम होगा इक्वल टू कार्ली ब्रेसेस आपको यहाँ पे बनाना है, और आपका यहाँ पे सबसे पहले होगा की, उसके बाद कोलोन, और इस की का एक वैल्यू आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। की वैल्यू के फॉर्म में डिक्शनरी के अंदर वैल्यू हम रखते हैं, ठीक है, और उसे ऑब्जेक्ट में स्टोर करते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारा की वैल्यू हो सकता है, ठीक है, डिक्शनरी के अंदर, और एक सिंगल ऑब्जेक्ट में वो स्टोर रहेगा। लेकिन प्रोग्राम बनाने से पहले हमें कुछ बात याद रखना पड़ेगा, वो क्या है, indexing and slicing not work. Dictionary में आप इंडेक्सिंग के थ्रू वैल्यू को फेच नहीं कर सकते, मतलब आप अगर चाहें किसी पर्टिकुलर इंडेक्स के वैल्यू को लेना तो आप नहीं ले सकते। इसी तरह आप स्लाइसिंग भी परफॉर्म नहीं कर सकते डिक्शनरी में, मतलब किसी पर्टिकुलर एरिया से किसी पर्टिकुलर एरिया के बीच का वैल्यू आप एक्सेस नहीं कर सकते। Insertion order is preserved. Dictionary में इंसर्शन ऑर्डर फिक्स होता है, यानी जिस फॉर्म में आप की वैल्यू में वैल्यू इंसर्ट करेंगे यहाँ पे, उसी फॉर्म में आपको आउटपुट मिलेगा, ठीक है। यानी जो भी की वैल्यू होता है उसका इंडेक्स नंबर फिक्स होता है, पोजीशन, है ना। हेट्रोजेनियस एलिमेंट्स आर अलाउड, इसमें अलग-अलग तरह की वैल्यू आप रख सकते हैं डिक्शनरी के अंदर। म्यूटेबल नेचर का होता है, मतलब इसमें आप अपडेट, इंसर्ट, ऐड वैल्यू कर सकते हैं बाद में। की मस्ट बी यूनिक, आपका जो की होगा डिक्शनरी बनाते समय आप जो वैल्यू को एक की प्रोवाइड करेंगे वो हमेशा यूनिक होना चाहिए, बट आपका जो वैल्यू होगा वो डुप्लीकेट चलेगा, ठीक है। तो अभी चलो हम क्या करते हैं, जितने भी पॉइंट्स मैंने डिस्कस किए हैं प्रैक्टिकली प्रोग्राम के जरिए उन्हें देखते हैं कि वो सही है कि नहीं। प्रैक्टिकल में सबसे पहले हम क्या करेंगे, आपको एक एम्प्टी डिक्शनरी क्रिएट करके दिखाते हैं कि कैसे करेंगे। मान के चलिए हमने वेरिएबल का नेम ले लिया वेर और हमने कार्ली ब्रेसेस से बॉडी बना दी। अब अगर हम जानना चाहें इसका टाइप क्या है तो हम प्रिंट फंक्शन में टाइप फंक्शन को कॉल करेंगे और यहाँ पे वेर का टाइप हम चेक कर लेंगे। इसको हम सेव करते हैं और प्रोग्राम को रन करते हैं। तो यहाँ पे देखो टाइप डिक्शनरी आ चुका है। इसका मतलब ये जो हमने वेर बनाया है ये हमारा एम्प्टी डिक्शनरी है Python में, ठीक है। आप एक और तरीके से बना सकते हैं, आप डिक्शनरी फंक्शन यूज़ करके इस काम को कर सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से। अभी भी इसका टाइप अगर हम चेक करेंगे तो ये डिक्शनरी ही बताएगा।
तो यहाँ पे देखो अभी भी टाइप डिक्शनरी आया है, मतलब एम्प्टी डिक्शनरी क्रिएट करने का दो मेथड होता है। एक आप डिक्शनरी मेथड के थ्रू कर सकते हैं और एक नॉर्मली कार्ली ब्रेसेस की बॉडी के थ्रू कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। अब चलिए हम इसमें कुछ वैल्यू आपको सेट करके दिखाते हैं कि इसमें वैल्यू हम कैसे की पेयर के फॉर्म में रख सकते हैं। सबसे पहले मान के चलो कि मैं क्या करता हूँ, एक यहाँ पे की लेता हूँ नेम नाम का और इसका वैल्यू मैं यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ अंकित, ठीक है। ये जो नेम है ये हमारा की है और इसका वैल्यू है अंकित, ठीक है। अब इसको हम सेव करके और रन करते हैं। तो यहाँ पे अभी टाइप ही प्रिंट हुआ है क्योंकि हमने वैल्यू प्रिंट नहीं किया था। हम क्या करेंगे, टाइप भी चाहते हैं प्रिंट हो और उसके बाद हमारा डिक्शनरी का वैल्यू भी प्रिंट हो। अब रन करेंगे तो दोनों प्रिंट होगा। तो यहाँ पे आप देखो हमारा वैल्यू भी प्रिंट हो गया है डिक्शनरी का और उसी फॉर्म में प्रिंट हुआ है जिस फॉर्म में हमने इनपुट दिया था। इसमें आप अलग-अलग तरह की वैल्यू रख सकते हैं। जैसे अगर मैं रखना चाहूँ एक इंटीजर वैल्यू, जैसे मेरा एज, ठीक है, मैं अपना एज यहाँ पे इनपुट कर देता हूँ 21। फिर से प्रोग्राम को रन करते हैं तो यहाँ पे देखो हमारा ये भी प्रिंट हो गया, ठीक है। अब डुप्लीकेट वैल्यू हम इसमें ले सकते हैं कि नहीं, हम आपको वो बताते हैं। सबसे पहले मान के चलो कि मैं एक यूज़र का नेम ले लेता हूँ अभी, यूज़र नेम, इसको डबल ब्रैकेट में इसको भी रखेंगे। याद रखना आपको की जो है डबल ब्रैकेट में ही रखना है, ठीक है। उसके बाद कॉलन और यूज़र का नेम मैं ले लेता हूँ Ankush, ठीक है। अभी अगर इसको हम रन करेंगे तो क्या कोई एरर आएगा? नहीं, बिल्कुल वैसे ही रन हो गया बिना किसी दिक्कत के। अब यहाँ पे देखो नेम का वैल्यू है अंकित और यूज़र नेम का वैल्यू है Ankush. अब अगर हम इस यूज़र नेम को भी मान लो Ankush को भी हम क्या करते हैं, इसको हम कर देते हैं अंकित, ठीक है। यूज़र नेम भी अंकित है और यहाँ पे नेम में भी वैल्यू अंकित ही है, तो क्या ये रन करेगा? हमने प्रोग्राम को रन करा तो यहाँ पे ये एरर नहीं आना चाहिए, ठीक है। फिर से लिखेंगे तो शायद एरर ना मिले। तो यहाँ पे देखो अभी ये रन कर गया, यूज़र नेम भी अंकित है, इसका वैल्यू भी अंकित है और नेम का वैल्यू भी अंकित है। तो यहाँ पे वैल्यू डुप्लीकेट हो सकता है, ठीक है। लेकिन अगर हम की को भी डुप्लीकेट कर दें, देखो हमने इसको भी नेम कर दिया, की नेम यहाँ पे भी नेम है, यहाँ पे भी नेम है। अब अगर रन करे तो क्या ये रन करेगा? यहाँ पे देखो हमें एक एरर मिला है, नेम एरर। क्या बोल रहा है? नेम is not defined. इसका मतलब आप सेम की को टू टाइम्स यूज़ नहीं कर सकते सेम वैल्यू के साथ, ठीक है। यहाँ भी की का वैल्यू अंकित है, यहाँ भी अंकित है। अगर इसका वैल्यू हम चेंज कर दें, Ankush कर दें, तो ये रन कर जाएगा।
यहाँ पे देखो अभी हमारा नेम जो हमारा की था उसका वैल्यू Ankush है और एज हमारा 21 प्रिंट हुआ है। तो इसका मतलब ये हुआ कि लास्ट अपडेटेड वैल्यू हमारा हमें शो कर रहा है। हमने फर्स्ट टाइम जब की नेम यूज़ किया था उसका वैल्यू अंकित था, लेकिन अब हम चाहते हैं कि हमारा की का नेम नेम ही रहे लेकिन इसका वैल्यू चेंज हो जाए, तो हम जो भी वैल्यू लास्ट में अपडेट करके रखेंगे वही वैल्यू हमें एज अ रिजल्ट के फॉर्म में यहाँ पे डिस्प्ले होगा। पुराना वैल्यू को ये इग्नोर कर देता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सिंपल सा डिक्शनरी का कोड। अब हम क्या करते हैं, बहुत सारे प्री डिफाइंड मेथड्स हैं जिनके थ्रू हम आपको एक्सेस करके दिखाएंगे इसकी वैल्यू को, लेकिन यहाँ पे आप डायरेक्टली भी वैल्यू एक्सेस कर सकते हैं। कैसे, आप चाहें तो वेर डॉट यहाँ पे की का नेम आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे डबल कोट्स में अगर मैं नेम लिखूं तो क्या ऐसे हम कर सकते हैं, देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखो इनवैलिड सिंटैक्स बोल रहा है क्योंकि हमने सही नहीं लिखा है, लेकिन इसी को हम इस फॉर्म में करेंगे तो हम कर लेंगे, ठीक है। अब अगर हम इसको रन करें तो यहाँ पे देखो Ankush प्रिंट हो गया है क्योंकि हमने की यूज़ किया है नेम, और नेम का लेटेस्ट वैल्यू क्या है, Ankush. तो इस तरीके से आप की के थ्रू डायरेक्टली भी वैल्यू एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको एज एक्सेस करना हुआ तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे नेम के जगह पे एज लिखेंगे, तो अभी 21 प्रिंट होगा। तो यहाँ पे देखो अभी 21 प्रिंट हुआ है, ठीक है। अभी बहुत सारे प्री डिफाइंड मेथड्स होते हैं, चलिए हम डिक्शनरी का प्री डिफाइंड मेथड्स आपको यूज़ करके दिखाते हैं।
हमारा सबसे पहला मेथड है पॉप मेथड। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे डिक्शनरी में एक और की पेयर बना लेता हूँ। जैसे मैं बनाता हूँ यहाँ पे पासवर्ड नाम का, मैंने पासवर्ड नाम का की बनाया है और इसकी वैल्यू भी दे देता हूँ। जैसे मैं लिखता हूँ Ankush one two three four, ठीक है। यहाँ पे मैंने बना लिया। तो हमारा पहला मेथड क्या है, पॉप मेथड। पॉप मेथड क्या करता है कि हमारे डिक्शनरी में अगर हम किसी भी वैल्यू को डिलीट करना चाहते हैं तो पॉप मेथड के थ्रू हम कर सकते हैं। वो कैसे, मुझे किससे वैल्यू डिलीट करना है, डिक्शनरी से। तो वेर डॉट क्या करना है, डिलीट करना है, पॉप। कौन सी वैल्यू डिलीट करनी है, जैसे सपोज मैं चाहता हूँ कि नेम, नेम पेयर की जो वैल्यू है वो डिलीट हो जाए, ठीक है। अब मैं अपने डिक्शनरी को प्रिंट करना चाहता हूँ। अब मैं प्रिंट करता हूँ वेर को, कंट्रोल एस करा मैंने और इसे रन करा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे डिक्शनरी से नेम नाम का की पेयर वैल्यू जो था वो डिलीट हो चुका है। यहाँ पे भी नेम था, यहाँ पे भी नेम था, लेकिन जब हमने पॉप में नेम डाला, हमने की के रूप में नेम डाला तो दोनों को कंसीडर किया और इसलिए उसने दोनों को रिमूव कर दिया। पॉप मेथड क्या करता है ना कि जो वैल्यू डिलीट करता है उसको रिटर्न भी करता है। अगर आप यहाँ पे हम प्रिंट फंक्शन में इसको सेपरेट कर दें, ठीक है, और कंट्रोल एस करूँ और इसे रन करूँ अगर मैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे रिटर्न भी कर रहा है कि Ankush नाम के वैल्यू को हमने रिमूव किया है डिक्शनरी से। ये अंकित को इसलिए नहीं कह रहा है क्योंकि सेम की है, इसलिए वो सिर्फ अपडेटेड वाले को कंसीडर करता है। लेकिन पॉप जब हम किए तो दोनों को डिलीट किया है। यहाँ पे आप रिजल्ट में देख भी सकते हैं, ठीक है। अब हमारा अगला मेथड क्या है? हमारा अगला मेथड है गेट मेथड। तो हम आपको वो भी दिखाते हैं कि गेट मेथड करता क्या है। यहाँ पे पॉप के जगह पे मैं लिखता हूँ गेट। पॉप के जगह पे मैंने गेट लिख दिया। अब यहाँ पे मैं नेम के जगह पे सपोज़ मैं लिखता हूँ पासवर्ड, कंट्रोल एस करा और इसे रन करा। तो आउटपुट क्या होना चाहिए? आउटपुट होना चाहिए Ankush one two three four. क्यों Ankush one two three four आया? क्योंकि हमने यहाँ पे क्या मेथड यूज़ किया? Get method. Get method क्या करता है, जो भी हम यहाँ पे की डालेंगे उसके कॉरस्पॉन्डिंग में जो भी वैल्यू रहेगा वो हमें गेट करके दे देगा, यानी हमें शो कर देगा। तो इस पासवर्ड के कॉरस्पॉन्डिंग में क्या वैल्यू है? ये वैल्यू है, इसीलिए इसने इसे शो किया है। हमारा अगला मेथड क्या है? हमारा अगला मेथड है, अभी और भी ऑपरेशंस हम गेट मेथड में कर सकते हैं। सपोज़ क्या होगा अगर मैं आपको यहाँ पे कहूँ कि हम कुछ ऐसा की डाल दें जो है ही नहीं हमारे डिक्शनरी में, तो क्या आएगा? रन करके आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आया है नन। नन इसलिए आया है क्योंकि ये कह रहा है कि इस नाम का की है ही नहीं हमारे डिक्शनरी में। आप भी देख सकते हैं इस नाम का कोई की है ही नहीं। तो आप अगर इसके जगह पे कोई डिफ़ॉल्ट मैसेज प्रिंट करवाना चाहें तो आप करवा सकते हैं, जो कि समझने अंडरस्टैंडिंग पर्पज़ के लिए बहुत आसान होगा। वो कैसे करेंगे? यहाँ पे हम कॉमा देंगे और लिख देंगे नॉट अवेलेबल, ठीक है। हमने लिख दिया, कंट्रोल एस करा हमने और इसे रन करा। तो यहाँ पे देखिए कितना अच्छा मैसेज भी आ रहा है कि नॉट अवेलेबल. अगर हम कोई अननोन की यूज़ करेंगे और उस, उस वो की हमारे डिक्शनरी में नहीं हुआ तो हम एक मैसेज भी दे सकते हैं यूज़र अंडरस्टैंडिंग के लिए कि ये की हमारे डिक्शनरी में है ही नहीं। लेकिन अब अगर मैं फिर से पासवर्ड करता हूँ और इसे रन करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसने क्या किया है, वैल्यू रिटर्न किया है। क्योंकि पासवर्ड नाम का की हमारे डिक्शनरी में है तो इसने इस वैल्यू को उठाया और हमें प्रिंट करके दे दिया। जब हमें की फाउंड हो जाएगा तो ये वाला मैसेज इग्नोर किया जाएगा और जब की फाउंड नहीं होगा तब हमारा ये मैसेज काम करेगा। तो गेट मेथड से हम ये भी कर सकते हैं। अब हमारा अगला मेथड क्या है? हमारा अगला मेथड है क्लियर मेथड। तो उसे भी हम यूज़ करके दिखा देते हैं आपको। डॉट क्लियर, ठीक है, कंट्रोल एस करता हूँ मैं। अब अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करूँ तो हमें एक एम्प्टी डिक्शनरी दिखाएगा। हमारा प्रोग्राम रन नहीं हुआ आई थिंक. ये नन ही दिखा रहा है। नन क्यों दिखा रहा है? हमने लिखा है वार डॉट क्लियर और हमने इसे प्रिंट किया है। ओके, हम यहाँ पे प्रिंट नहीं करते हैं, हम नेक्स्ट लाइन में प्रिंट कर देते हैं, कोई बात नहीं, ठीक है।
अब मैं प्रिंट फंक्शन को नेक्स्ट लाइन में वेर के साथ यूज़ करता हूँ। कंट्रोल एस करता हूँ मैं और देन अगेन इसे रन करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एम्प्टी डिक्शनरी हमें प्रिंट में मिला है। क्लियर फंक्शन क्या करता है ना, क्लियर मेथड हमारे डिक्शनरी से सारे वैल्यू को क्लियर कर देता है, यानी डिलीट कर देता है। तो फिर जब सारी वैल्यू डिलीट हो जाएगी की पेयर वाली वैल्यू, तो क्या बचेगा, ये कार्ली ब्रेसेस बचेगा और ये कार्ली ब्रेसेस बचेगा, यानी ये दोनों, ठीक है। अब हमारा अगला मेथड क्या है, हमारा अगला मेथड है कीज़ मेथड, ठीक है। हम उसका भी यूज़ करके आपको दिखा देते हैं। कीज़ मेथड का यूज़ करके हम आपको दिखाते हैं। तो कीज़ मेथड का हम यहाँ पे सिंपल यूज़ करते हैं। क्लियर के जगह हम यहाँ पे लिखते हैं कीज़, हमने कीज़ लिखा और फंक्शन का सिंबल दिया और इसे रन करते हैं। तो जितने भी कीज़ होंगे यहाँ पे हमें दिखाई देने लगेंगे। यहाँ पे की कौन कौन सा है हमारे डिक्शनरी में, नेम है, एज है, पासवर्ड है। तो आप देख सकते हैं दिखाई देने लगा। इसी तरह से हम वैल्यू को भी कर सकते हैं अलग अलग तरीके से। कंट्रोल सी करता हूँ मैं, कंट्रोल we करता हूँ और कीज़ के जगह पे वैल्यूज़ लिखता हूँ। कंट्रोल एस करके मैं सेव किया और इसे रन करा मैंने। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वैल्यूज़ भी हमें दिखाई दे रहा है। ऊपर वाले में कीज़ है और नीचे वाले में वैल्यूज़ है, और आगे में डिक्ट कीज़ और डिक्स वैल्यू दिख रहा है, मतलब डिक्शनरी का की ये रहा और डिक्शनरी में जो वैल्यू है वो ये रहा, ठीक है। और भी हम कुछ चीज़ें कर सकते हैं, जैसे अगर हम चाहें एक आइटम नाम का भी मेथड है हमारे डिक्शनरी में, हम उसे भी आपको यूज़ करके दिखा देते हैं, आइटम्स, ठीक है। कंट्रोल एस करता हूँ मैं और इसे रन करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं डिक्शनरी आइटम्स, यानी डिक्शनरी में हमारे क्या क्या आइटम्स है। नेम है, नेम में Ankush है, एज है, एज में 21 है और पासवर्ड है, पासवर्ड में Ankush one two three four है। तो आइटम्स मेथड की और पेयर दोनों वैल्यू को शो करके दिखाता है और जो भी मेथड हम यूज़ करेंगे स्टार्टिंग में डिक्शनरी के साथ वो मेथड लिख के आएगा, जिससे कि अंडरस्टैंडिंग पर्पस के लिए बहुत इजी होता है कि हाँ ये मेथड हमने यूज़ करा तो इसका आउटपुट ये हो सकता है, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट मेथड क्या है, हम क्या कर सकते हैं ना, की वैल्यू को साथ में भी प्रिंट करा सकते हैं। जैसे हम लूप के साथ भी कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं अगर हम चाहें तो आइटम्स मेथड यूज़ करके। अब मैं चाहता हूँ मैं लूप्स के साथ ही करके दिखा देता हूँ। मैं चाहता हूँ फॉर की कॉमा वैल्यूज़, वैल्यूज़ मैंने लिखा इन और किसका डिक्शनरी वेर डॉट आइटम्स, हमने आइटम्स लिख दिया, ठीक है। और हमने यहाँ पे लूप को क्लोज कर दिया सक्सेसफुली। और यहाँ पे अगर मैं प्रिंट, प्रिंट में मैं की कॉमा वैल्यूज़ अगर प्रिंट करूँ, कंट्रोल एस करूँ और देन इसे रन करूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं की के सामने उसका वैल्यू शो हो रहा है, फिर की के सामने उसका वैल्यू शो हो रहा है, यहाँ पे भी सेम की के सामने उसका वैल्यू शो हो रहा है। अब मैं चाहूँ, मैं आपको बोलता हूँ कि नेम और वैल्यू के सामने, की और वैल्यू के बीच में एक हाइफन लग के आए, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए हमारे पास सेप नाम का एक सेपरेटर आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे कॉमा दे के सेप इक्वल क्या यूज़ करना है आपको, आप हाइफन यूज़ करना है हमें, तो हमने हाइफन यूज़ कर दिया। कंट्रोल एस करके मैं इसे रन करता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका काफ़ी अच्छा आउटपुट हमें दिखाई दे रहा है। समझ में भी आ रहा है कि हाँ पासवर्ड, देन ये रहा पासवर्ड। तो ये रहा डिक्शनरी। हमने कोशिश की है कि आपको डिक्शनरी अच्छे से समझाया जाए। अभी और भी ऑपरेशंस हम कर सकते हैं डिक्शनरी का यूज़ करके। अगर मैं चाहूँ तो मैं आपको करके दिखाता हूँ। कोई सेपरेट पोजीशन में मैं वैल्यू अपडेट करना चाहता हूँ, जैसे मैं एज में 21 है तो अब मैं चाहता हूँ यहाँ पे 50 आ जाए, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँगा वेर स्क्वायर ब्रेसेस और इसके अंदर मैंने एज लिखा, ठीक है, और इक्वल 50 हमने कर दिया, ठीक है। अब मैं प्रिंट करता हूँ, प्रिंट करता हूँ मैं वेर को, कंट्रोल एस करा, देन हमने प्रोग्राम को रन करा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एज में 50 शो हो रहा है, यानी हमने वैल्यू को मॉडिफाई कर दिया है। हम इस तरह से भी मॉडिफिकेशन परफॉर्म कर सकते हैं अपने डिक्शनरी में, ठीक है। तो ये था डिक्शनरी का बेसिक्स ऑपरेशंस। हमने हर तरह का मेथड्स और नॉर्मल जो भी ऑपरेशंस हम परफॉर्म करना चाहते थे वो हमने आपको करके दिखाया। तो आई होप वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू.